स्वागत है संध्या के कीचन में आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और प्याज की भाजी मैंने आलू चार पांच ले लिया है छोटा छोटा पीस काट लिया है प्याज हम तीन से चार प्याज ले लिया है अभी हम गैस जला दे रहे हैं कड़ाई गैस पर रख दिया है अभी हम कड़ाई हमारा गरम हो गया है अभी हम तेल डाल दे रहे हैं और उसमें मेथी दाना डाल दे रहे हूं मेथी हमारा अच्छे से ब्राउन हो जाना चाहिए अभी हम आदा चमत जीरा डाल रहे हैं जीरा हमारा हलका सा ब्राउन हो जाए, पक जाए अभी हम एक पिंच हिंग डाल दे रहे हैं अभी हम तीन प्याज जो काट के रखे थे वो भी हम डाल दे रहे हैं अच्छे से हमारा प्याज पक जाना चाहिए हलका सा ब्राउन चाहिए हमें बहुत टेस्टी बन के तयार होता है अलू प्याज फटा फट बन के तयार हो जाता है कभी भी भूख लगे फट से बना के खा लो अभी हम जो अलू काट के रखे थे छोड़ा छोड़ा पीस करके अभी हम वो भी कड़ाई में डाल दे रही हूँ अच्छे से हम इसको मिक्स कर ले रहे हैं बहुत ही टेस्टी भाजी बन के तयार होता है चटपटा भाजी बन के तयार होता है आप लोग जरूर ट्राइ कीजिए अभी हम इसको दो से तीन मिनट तक धग देंगे अभी हम वापस हम चला देंगे इस भाजी को फटा फट बनने वाला भाजी है ये अभी हम आदा चमच हल्दी पाउडर डाल दे रही हूं आदा चमच मिर्ची पाउडर एक चमच धनिया पाउडर आदा चमच अमचूर पाउडर अमचूर पाउडर से खटा पनाता है बहुत अच्छा टेस्ट आता है चटपटा बन के तयार होता है अभी हम सभी मसाले डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे अभी हम एक चमच नमक डाल दे रहे हैं स्वाध अंसार अभी हम दो मिनट के लिए वापस धग दे रहे हैं जैसे कि हमारा भाजी अच्छे से पक जाए अभी हम वापस चला ले रहे हैं आप लोग पूड़ी, परेठा, नान किसी से भी खा सकते बहुत अच्छा भाजी लगता है अब फटा फट बन के तयार हो जाता है ये भाजी अभी हमारा ये हमारा सिक्रेट मसाला है अगर आप लोग को हमारा मसाला चाहिए तो आप लोग कमंट बॉक्स में जरू लिखना आप लोग को हम बना के दिखाएंगे ये मसाला बहुत टेश्टी मसाला बन के तयार होता है ये देखिए, ऐसा ही लगता है हमारा मसाला सभी मसाले को डाल के मैं अच्छे से मिक्स कर लेंगे जैसे कि अच्छे से मिक्स हो जाए अभी हम हरा धनिया डालते रहे हैं हरा धनिया से और अच्छा टेश्ट आता है देखिए, हमारा बन के तयार हो गया है अभी हम थोड़ा सा हरा धनिया से गार्णिस करके दिखा देती हूं अगर हमारा अलू प्याज का भाजी पसंद आए तो लाइक से सस्क्राइब जरूर करना अब बेल आइकन बेटन जरूर दबाना देखिए, परफिक्ट अलू प्याज का भाजी बन के तयार हो गया है टाटा बाई बाई